Hello guys, welcome back, myself S K Agarwal. और आज अपन बात करेंगे ख़ास तौर से देखो MPPSC के जो स्टूडेंट्स हैं, जो ASSISTANT PROFESSOR की प्रिपरेशन कर रहे हैं कहीं ना कहीं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है। क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स की जो क्यूरी थी वो आ रही थी कि ASSISTANT PROFESSOR की जो एग्ज़ाम होने वाली है एमपी के अंदर, तो उसका जो बॉटनी से रिलेटेड जो सिलेबस है या फिर अपन कहें PAPER PATTERN क्या है, वो सभी चीज़ें काफ़ी स्टूडेंट्स के डेली कमेंट आ रहे थे कि सर पहले उसके बारे में बताइए कि PAPER PATTERN क्या है और सिलेबस क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आपके MPPSC का उसी पे लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे देखो, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग और सहायक प्राध्यापक परीक्षा 2022, ASSISTANT PROFESSOR परीक्षा 2022। यहाँ पर देखो आपके जो PAPER PATTERN है उसमें दो प्रकार के पेपर होने हैं आपके। यहाँ पर पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। ये देखो पेपर फर्स्ट और ये पेपर सेकंड। ठीक है, इसका अपन इंग्लिश वर्जन है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर इसका शायद इंग्लिश वर्जन नहीं है, ये डायरेक्ट ही अपना पहला ही है और इसमें अपन देख लेते हैं। देखो PAPER PATTERN का फर्स्ट पेपर देखें अपन, तो फर्स्ट पेपर आपका जो एमपी है, एमपी के अंदर आपका जो जीके है उसका होगा। ठीक है, कॉमन। तो यहाँ पर दिया हुआ है परीक्षा मध्य प्रदेश राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर का सामान्य ज्ञान तथा कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान होना चाहिए, कंप्यूटर बेसिक नॉलेज। इसके साथ मध्य प्रदेश नेशनल और इंटरनेशनल का जीके। ये आपके क्वेश्चन संख्या कितनी होगी, पचास नंबर, पचास क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन पचास और प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का होगा। इसका मतलब ये पेपर कितने का होगा, फर्स्ट दो सौ मार्क्स का होगा। टाइम कितना होगा पचास क्वेश्चन के लिए, एक घंटे का आपको टाइम मिलेगा। सेकंड पेपर में अपन देखें, सेकंड पेपर जिस सब्जेक्ट से कंसर्न सब्जेक्ट से आप बिलोंग करते हैं, लाइक एज आप बॉटनी से बिलोंग करते हैं तो बॉटनी वाले यहाँ पर दे रखा है विषय संबंधित विषय। ठीक है, तो आप बॉटनी से बिलोंग करते हो तो आपके एक सौ पचास क्वेश्चन आने हैं। एक सौ पचास प्रत्येक क्वेश्चन जो चार नंबर का होगा तो आपके टोटल मार्क्स कितने होंगे यहाँ पर छः सौ। छः सौ प्लस दो सौ आपके आठ सौ नंबर का पेपर होंगे। यहाँ पर देखो दूसरा पेपर जो है सब्जेक्ट का बॉटनी का आपका तीन घंटे का पेपर रहेगा। यहाँ पर देखो क्वेश्चन संख्या टोटल कितनी होगी दो सौ, टोटल मार्क्स कितने हो गए आपके आठ सौ। इसके अलावा जब कंप्लीट आप क्वालिफाई कर लोगे टेस्ट को, रिटन टेस्ट को आप क्वालिफाई कर लोगे, देखो रिटन टेस्ट में आपको पता होगा ASSISTANT PROFESSOR में मिनिमम आपको दोनों पेपर में चालीस परसेंट कंपलसरी है। चाहे आप पेपर फर्स्ट की बात करो चाहे आप पेपर सेकंड की बात करो, चालीस परसेंट आपके आने कंपलसरी है। अगर आप चालीस परसेंट से कम है then you are not qualified. ठीक है, तो इंटरव्यू आपके हंड्रेड मार्क्स का होगा।
कितने मार्क्स का? हंड्रेड मार्क्स का। आठ सौ का पेपर और सौ नंबर का आपका इंटरव्यू होगा। टोटल मार्क्स आपका नौ सौ है, नौ सौ में से आपका सिलेक्शन होना है। अब अपन चलते हैं, यहाँ पे ये दे रखा है वही चालीस परसेंट, दोनों ही प्रश्न पत्रों में पृथक पृथक चालीस परसेंट अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। ठीक है, मैंने पहले बताया आपको, आपको चालीस परसेंट लाना कंपलसरी है। <clears throat> इसके अलावा ये इसमें है ही साक्षात्कार, मतलब आपका जो इंटरव्यू है उसमें सौ मार्क्स का होगा। अब अपन चलते हैं सिलेबस के ऊपर। यहाँ पर आपका देखो जीके का जो सिलेबस है उसमें क्या क्या चीज़ें मेंशन की गई है। जैसे देखें अपन, मध्य प्रदेश राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर का सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान होना, ये सिलेबस आपका है। सबसे पहला जो पॉइंट यूनिट दी गई है मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति और साहित्य। ये जो पीडीएफ है मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी डाल दूंगा, नीचे टेलीग्राम का लिंक डाल दूंगा कमेंट बॉक्स में जाकर, वहाँ से आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करके वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना भाई आप लोग। मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति, साहित्य, तो ये दे रखे हैं। और मध्य प्रदेश का भूगोल, मध्य प्रदेश की राजनीति एवं अर्थशास्त्र, ये कुछ सिलेबस है। और राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण समसामयिकी घटनाएं मतलब करंट अफेयर्स, सूचना एवं सूचना प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी, ये इसका इंग्लिश वर्जन सिलेबस है आपका। ASSISTANT PROFESSOR EXAM 2022 Madhya Pradesh, syllabus paper first, general knowledge of Madhya Pradesh, national and international level and basic knowledge of computer. यहाँ पर वही चीज़ें हैं, history, culture and literature of MP, geography of the Madhya Pradesh, politics and economy of MP, current event of international, national and MP, information and communication technology. अब अपन बात करते हैं, अ, BOTANY SYLLABUS की। तो जो भी स्टूडेंट्स, अगर आपको हिंदी में, अ, प्रिंट आउट लेना है या हिंदी में आप समझना चाहते हो तो भी आप इसको समझ सकते हो। हिंदी में यहाँ पे दिया गया है कुछ इस प्रकार से सिलेबस है। निम्न यूनिट, इसमें अलग-अलग यूनिट वाइज दिया गया है। तो फर्स्ट यूनिट आपको देखें क्या पढ़ना है आपको। तो फर्स्ट यूनिट के अंदर निम्न श्रेणी पादपों का जैव विज्ञान एवं विविधता, बायोडाइवर्सिटी एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म की लाइफ। ठीक है, अपन इंग्लिश में चलते हैं इसमें। आप लोग तो हिंदी में, अगर किसी को हिंदी की आवश्यकता है तो हिंदी में पढ़ सकता है, इंग्लिश की आवश्यकता तो इंग्लिश में पढ़ सकता है। थोड़ा हिंदी में पढ़ने में दिक्कत आएगी, इसलिए थोड़ा सा इंग्लिश में अपन चलते हैं डायरेक्ट। ठीक है, यहाँ पर देखो आप, ASSISTANT PROFESSOR EXAM 2022 syllabus of botany. Botany के स्टूडेंटों की सबसे ज़्यादा क्यूरी थी इस चीज़ से रिलेटेड कि ASSISTANT PROFESSOR MP के सिलेबस क्या है बॉटनी से रिलेटेड। तो यहाँ पर देखिए यूनिट फर्स्ट, यूनिट फर्स्ट के अंदर biology and diversity of lower plants, lower plant and biodiversity. तो यहाँ पर टॉपिक इसमें दे रखा है, वायरोलॉजी आपको पढ़ना है, इसके अलावा बैक्टीरियोलॉजी है, माइकोलॉजी है, fungi, economic importance of fungi, यहाँ पर फाइकोलॉजी मतलब एल्गी, और general accountant of Prochlorophyta, Chlorophyta, ये इसके रिलेटेड है, एल्गी से रिलेटेड। सेकंड यूनिट में अपन देखें कि कौन सी यूनिट इसमें मेंशन की गई है। देखो आपको biology and diversity of bryophytes, pteridophyta and gymnosperm, ये आपकी सेकंड यूनिट है। इसमें आपको पहले पढ़ना है ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा के इसमें जो जनरल करेक्टर्स हैं, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है इनकी और इनका क्लासिफिकेशन है, वो सभी चीज़ें आपको पढ़नी है। टेरिडोफाइटा, ठीक है, टेरिडोफाइटा में भी सेम आपको वही पढ़नी है। आगे देखिए अपन जनरल करेक्टर फीचर, ये टेरिडोफाइटा कुछ मेंबर्स हैं, क्लासेस दी गई है, जिम्नोस्पर्म्स और जनरल अकाउंटेंट ऑफ टेरिडोस्पर्मेल्स, ये इनकी अलग अलग क्लासेस वापस ऑर्डर्स दिए गए हैं जिम्नोस्पर्म्स के। थर्ड यूनिट अपन देखें morphology and taxonomy of angiosperms, ठीक है, आपको क्या पढ़ना है, morphology and taxonomy of angiosperm पढ़ना है। इसमें origin and evolution of angiosperms, concept of species, आगे यहाँ पर देखा है systematic, systematics of angiosperm classifications, इनके अलग अलग जो क्लासिफिकेशन दिए गए हैं और उनके मेरिट डीमेरिट, उनकी कमजोरियाँ, terminology of plant description in semi technical language, अलग अलग फैमिली कुछ दी गई है, वो फैमिली आपको पढ़नी है। Diagnostic characteristics, economic important of Moraceae, Liliaceae, ये कुछ आपके वापस फैमिली दी गई है। यूनिट नंबर फोर्थ, इसमें देखो डेवलपमेंटल बायोलॉजी दी गई है, morphology and organogenesis in plants, development biology. यहाँ पर आ जाएगा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कल्चर, मेरिस्टेमेटिक जो टिश्यू उनका अरेंजमेंट जो भी है, और organisation of shoot apical, leaf, translation of flowering, double fertilization, fertilization से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं सभी आ जाएगी इसमें। ये आप लोग सिलेबस अच्छे से डिटेल में इसको देख लेना। Plant physiology and biochemistry unit number पाँच, यूनिट नंबर पाँच के अंदर क्या दिया हुआ है, प्लांट फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री दी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो plant water relation, transpiration, stomatal movement, solute transport, photo assimilate, translocation, ये सभी आपके प्लांट फिजियोलॉजी के टॉपिक्स हैं इसमें दिए गए हैं। फिर यूनिट देखें अपन सिक्स, प्लांट इकोलॉजी, आपको इकोलॉजी पढ़नी है, कम्युनिटी इकोलॉजी और इकोसिस्टम, स्पीसीज इंटरेक्शन, ठीक है, ये सभी चीज़ें पढ़नी है। Major territory biomes, soil. Unit number seven दी गई है आपकी इथेनोबोटनी एंड अप्लाइड बॉटनी, ठीक है, definition and scope of ethnobotany, historical reviews, outline idea of archeo ethnobotany, ठीक है, prevention of genetic diversity, ethnobotanical importance of कुछ अलग अलग मेंबर दिए गए हैं उनके importance, applied botany. Unit number eight दी गई है आपकी cell biology and evolution, cell biology से रिलेटेड और इवोल्यूशन से related, cell division, cell cycle सभी चीज़ें इसमें दी गई है। एवोल्यूशन का छोटा सा पोर्शन इसमें दिया गया है, evolution, emergence of evolutionary thought, Lamarck, Darwin, concept of the variation, adaptation, struggle, fitness, natural selection, ये सभी चीज़ें आपकी दी गई हैं। आगे देखिए अपन यूनिट नंबर नाइन मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स, इसमें आपकी जेनेटिक्स और मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स दी गई है। Nuclear DNA content, DNA structure, form of DNA, DNA के टाइप्स जो भी हैं, रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए और इनसे रिलेटेड इनके एंजाइम, सी वैल्यू पैराडॉक्स भी इसमें ऐड किया गया है, Cort curve and its importance, RNA synthesis and processing, protein synthesis and processing, control of gene expression, ये चीज़ें दी गई हैं। लास्ट के अंदर देखो आप यूनिट नंबर दस के अंदर tool technique in biology and biotechnology, biology और बायोटेक्नोलॉजी के अंदर जितने भी टूल टेक्निक्स इंक्लूड होने वाले हैं उन सभी के बारे में इसमें डिस्कस दिया गया है। अपने यूनिट नंबर थर्टीन मैंने नाम से प्ले लिस्ट के अंदर डाल रखी है, उसमें मोस्टली टेक्निक्स ये अवेलेबल है, आप लोग यूट्यूब पे भी देख सकते हो। Microscopic technique, light microscope, phase contrast, dark field microscope, fluorescence microscope, electron microscope, सभी चीज़ें मैंने यूनिट थर्ड में ये पढ़ा रखी है लगभग। Biophysical mutation, historical and immunological techniques और in vitro mutagenesis, deletion and biotechnology, principle and applications, ये सभी बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड आपको दिया गया है। तो कुछ इस प्रकार से आपका बॉटनी का ये सिलेबस है, जिसमें दस यूनिट जो है वो आपकी इंक्लूड की गई है। काफ़ी लेंथी सिलेबस है, सेम राजस्थान के जैसा सिलेबस है और इसको आप फ्लिप आ, मतलब अपन कहें उसके टेलीग्राम से भी आप डाउनलोड कर लेना, ताकि मैं उसको ऊपर डाल दूंगा इसका लिंक, तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। टोटल बॉटनी की जो पोस्टें हैं वो कितनी है आपकी, फोर्टी टू पोस्ट है, ये आपको सभी को पता भी होगा पहले से।
तो कुछ समझ में आया होगा आप लोगों को, उम्मीद करता हूँ सिलेबस भी समझ में आया होगा। ये इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है ये वो तो ये वो है जब इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आया था, सहायक आचार्य कहें अपन, ASSISTANT PROFESSOR कहें अपन, तो ये सभी चीज़ें हैं इसकी। ये देखो बॉटनी की जो पोस्ट है वो कितनी है, बयालीस पोस्ट थी इसकी। और इसमें बॉटनी के अंदर कौन से कौन से सब्जेक्ट को इंक्लूड किया गया है वो भी एक बार आप देख लो, इसीलिए मैं इसको नोटिफिकेशन को ओपन किया मैंने, तो ये ज़रूर देख लें। यहाँ पर देखो आपकी पहली बात तो बॉटनी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको लाइफ साइंस में नेट होनी ज़रूरी है, ठीक है। यूजीसी नेट में अंकित विषय, मतलब किस सब्जेक्ट में आपकी नेट कंपलसरी है, तो आपको लाइफ साइंस में ही नेट कंपलसरी हो, इसके अलावा अन्य नेट आपकी मान्य नहीं होगी, ठीक है। आगे अपन देखें बॉटनी के अंदर इंक्लूड किए गए सब्जेक्ट कौन से कौन से ऐसे कैंडिडेट हैं बॉटनी के अलावा जो बॉटनी में अप्लाई कर सकते हैं और बॉटनी में ASSISTANT PROFESSOR बन सकते हैं, तो वो सभी इसमें दी गई है। एलाइड सब्जेक्ट, बॉटनी से रिलेटेड सब्जेक्ट्स, जैसे माइक्रोबायोलॉजी वाला botany ASSISTANT PROFESSOR बन सकता है, बायोटेक्नोलॉजी वाले बन सकता है, बायोलॉजी वाले बन सकते हैं, इन्वायरमेंटल साइंस वाले, लेकिन उनकी ये, ये जितनी भी सब्जेक्ट नीचे दी गई हैं इनमें सब में एक कॉमन है, इनकी नेट लाइफ साइंस में ही मान्य होगी। आप इन्वायरमेंट में हो तो आप ऐसा नहीं हो सकता कि आप यूजीसी नेट कर लो, आपको लाइफ साइंस में नेट करनी होगी, then आप बॉटनी में एलिजिबल हो। आगे देखिए अपन बायो इन्फॉर्मेटिक्स साइंस में भी हो, अगर आप हो और आपने लाइफ साइंस में, अ, नेट क्वालिफाई किया है, then आप you are eligible in botany subject for ASSISTANT PROFESSOR। Genetics में हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, जेनेटिक इंजीनियरिंग की है आपने, लाइफ साइंस में एमएससी की है आपने, आ, इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी में आपने की है, या सी टेक्नोलॉजी में भी अगर आपने एमएससी कर रखी है with life science NET qualified हो, then you can apply in botany for ASSISTANT PROFESSOR। ये छोटी-छोटी चीज़ें थी जो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और अप्लाई कर दिया होगा लगभग सभी स्टूडेंट ने, क्योंकि अभी तो चर्चा इसकी चल रही थी कि PAPER PATTERN क्या है, तो PAPER PATTERN मैंने आपको बता दिया, ठीक है। दो पेपर होने, पेपर फर्स्ट जीके का, सेकंड पेपर आपका बॉटनी का होने वाला है। पहले में पचास क्वेश्चन आने वाले हैं, दूसरे में डेढ़ सौ क्वेश्चन आने वाले हैं। प्रत्येक क्वेश्चन चार मार्क्स का होगा। टोटल पेपर, दोनों पेपर मिलाकर आपको कितने नंबर के होंगे, आठ सौ नंबर के। सौ नंबर का आपका इंटरव्यू होगा, नौ सौ नंबर, नौ सौ नंबर में से आपका सिलेक्शन श्योर होगा। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें थी, अ, जो अपन ने क्लियर की है। उम्मीद करता हूँ आप लोग पसंद आया होगा। और टेलीग्राम चैनल के ऊपर जाकर भी आप देख सकते हो। और इसकी जो भी स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं वो सभी स्टूडेंट्स जो अस-, अ, बुक है वो ज़रूर परचेज कर ले। खासतौर से ये जो बुक है इसमें एमपी के भी इंक्लूड किए गए हैं पेपर, इसके अलावा इंडिया के कई स्टेट के इसमें, अ, पेपर जो है वो इंक्लूड किए गए हैं, तो वो आप इसको परचेज कर सकते हो। और ये कुछ बैक साइड में लिख भी रखे हैं, बारह स्टेट से इसके अंदर दिए गए हैं पेपर, तो ये इसमें पेपर है, ये आप परचेज कर सकते हो। फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है, कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा वो भी। और इसके अलावा आप बाई पोस्ट भी आप परचेज कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। काफ़ी स्टूडेंट्स इस चीज़ का वेट कर रहे थे। आज के लिए अपना वीडियो यहीं कंप्लीट होता है। Thank you.